आज का ये नाश्ते की रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आएगी क्योंकि इसे बना के आप लंबे टाइम तक स्टोर कर सकते हैं और ये खास बच्चों की पसंद की बनेगी। बच्चे इसे देखते ही टूट पड़ेंगे और इसे बनाना बहुत ही आसान है, सिंपल सी रेसिपी है।
Hello friends, welcome back my channel. मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले इस रेसिपी के लिए हमें चाहिए बेसन। तो मैंने यहाँ पे 2 चम्मच भर के बेसन ले लिया है। अब इसी के साथ इसमें हम ले लेंगे गेहूं का आटा। बेसन इसमें थोड़ा सा ज़रूर ऐड करिएगा, अगर आपको नहीं पसंद बेसन तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर 2 से 3 चम्मच भर के बेसन ले लिया है। साथ में इसमें हम डाल देंगे गेहूं का आटा। मैं यहाँ पे ले रही हूँ 2 कप गेहूं का आटा। वैसे ये गुजराती नाश्ता है और इसे लंबे टाइम तक आप स्टोर करके रख सकते हैं, तो ख़राब होने का कोई चांस नहीं है। अब इसमें हम डालेंगे नमक। नमक आपको स्वाद अनुसार ऐड कर लेना है और यहाँ पे नमक थोड़ा सा कम ऐड करिएगा क्योंकि हम यहाँ पे इसे पिज़्ज़ा फ्लेवर देने वाले हैं। तो साथ में हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, ये कलर के लिए है। थोड़ा सा डालेंगे इसमें लाल मिर्ची पाउडर। ये 2 चीज़ें हैं, थोड़ा सा कलर बहुत ही अच्छा आएगा इस नाश्ते में। तो यहाँ पर हल्दी और मिर्ची थोड़ा थोड़ा ही ऐड करना है। अब यहाँ पे हम बना रहे हैं पिज़्ज़ा फ्लेवर। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ चिली फ्लेक्स, 1 छोटी चम्मच भर के चिली फ्लेक्स लेंगे और साथ में हम डाल देंगे इसमें ओरिगानो। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप प्लेन फ्लेवर का भी बना सकते हैं, जिसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी शेयर की है, या फिर सिर्फ चीज़ डाल के भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम पहले सूखी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और क्वांटिटी आप थोड़ा सा ज़्यादा डालिएगा मसाले का, नहीं तो सिर्फ आटा आटा जैसा आएगा। अब साथ में इसमें हम डाल देंगे चीज़। तो मैंने यहाँ पे स्लाइस चीज़ 2 ले ली है, आप चाहें तो क्यूब वाले भी ले सकते हैं। अब इसे हमें क्या करना है, इसमें डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और एक बात का ध्यान रखिएगा कि चीज़ जो है ना फ्रिज से निकाल के आप पहले बाहर रख दीजिएगा, एकदम ठंडा मत लीजिएगा। और जितना आपको चीज़ पसंद हो इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे 3 चीज़ ऐड किया है। साथ में हम 2 चम्मच तेल डालेंगे, जिससे हमारा नाश्ता एकदम खस्ता बनेगा। तेल आप इसमें ज़रूर डालिएगा, नाश्ता आपको बहुत ही अच्छा बनेगा। तो यहाँ पर 2 बड़े चम्मच भर के मैंने तेल लिया है, छोटी चम्मच से मैंने 4 बार लिया है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पे लगेगा आपको कि चीज़ तो मिक्स नहीं होगा, बिल्कुल भी डरिए मत, चीज़ अच्छे से मिक्स हो जाएगा आटे के साथ। बस इसे फ्रिज से निकाल के पहले ही बाहर रख दीजिएगा। अगर आप क्यूब वाले ले रहे हैं तो उसे ग्रेट करके डालिएगा। और ये देखिए इस तरीके से मिक्स करेंगे तो इसका टेक्सचर एकदम दरदरा हो जाएगा, जैसे ब्रेड क्रम की तरह, कुछ इस तरीके से। तो ये बढ़िया सा हमारा मिश्रण तैयार हो गया है। अब यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें टाइट आटा लगा के तैयार कर लेना है। यहाँ पे सॉफ्ट आटा मत लगाइएगा, नहीं तो बेलने में प्रॉब्लम होगी। यहाँ पे मैंने 1 कप पानी लिया, नॉर्मल पानी लिया है, और इसे डाल के अच्छी तरीके से मसल मसल के हमें टाइट आटा लगा के तैयार कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे आटा लगा के तैयार कर लिया है। इतना आटा लगाने में आधा कप से थोड़ा सा मैंने ज़्यादा पानी लिया था और इसमें से 2 से 3 चम्मच पानी बच गया है।
अब यहाँ पे हम डालेंगे तेल, 2 से 3 चम्मच तेल डालेंगे और आटे को मसल मसल के चिकना कर लेंगे। तो बढ़िया से ये हमारा टाइट आटा लग के तैयार हो गया है। अब इसे आप चाहें तो थोड़ी देर रेस्ट दे दीजिए, ढक के रख दीजिए या फिर तुरंत आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमें इस तरीके से कट कर लेना है और इसकी छोटी छोटी पेड़ियाँ बना लेंगे। आप चाहें तो हाथ से भी बना सकते हैं या फिर इस तरीके से चॉपिंग बोर्ड के ऊपर रख के इसे रोल करके भी बना सकते हैं। इससे हमारा क्या होगा, नाश्ता एकदम इक्वल शेप में बनेगा, एक साइज़ का बनेगा और ज़्यादा मोटा भी नहीं होगा, ज़्यादा पतला भी नहीं होगा। तो इस तरीके से रोल कर लेंगे, सिलेंडर शेप दे देंगे और इसकी छोटी छोटी पेड़ियाँ काट के हम तैयार कर लेंगे चाकू से। आप हाथों से भी तोड़ सकते हैं। बहुत सिंपल सी रेसिपी है। ऑलरेडी पहले भी मैंने इस नाश्ते की रेसिपी शेयर की है, मेरे चैनल पे जाइए, आपको वहाँ डिटेल में रेसिपी मिल जाएगी। और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया कीजिए। आप लोग वीडियो देखते बट लाइक नहीं करते। तो इस तरीके से हमें एक ही साइज़ के पेड़ियाँ बना के तैयार कर लेना। आप चाहें तो बड़े छोटे जैसा आपको पसंद हो उस तरीके से बना सकते हैं। तो चलिए पेड़ियाँ तो हमारी बन के हो गई है तैयार, इसे हम बेल लेते हैं। और ये नाश्ता ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं। सूखा नाश्ता है ना, बच्चों को सूखी चीज़ें टिफ़िन में देना बहुत ही अच्छा लगता है, क्योंकि वो सूखा नाश्ता गिरने का डर नहीं, टूटने का डर नहीं होता है और ये बच्चे आसानी से खा भी लेते हैं। और इसमें तो हमने पिज़्ज़ा फ्लेवर दिया है तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा बन के तैयार होगा। अब इसमें हल्का हल्का सूखा आटा लगाएंगे और एकदम पतला रोटी बेल के तैयार करेंगे। यहाँ पर आटा थोड़ा थोड़ा ही लगाइएगा, ज़्यादा मत लगाइएगा और एकदम पतला बेलेंगे। आप चाहें तो इसे एक बड़ा सा रोटी जैसा बेल लीजिए, फिर कोई प्लेट या कटोरा रख के इसे कट कर सकते हैं ताकि एकदम एक ही शेप में बने, एक ही साइज़ के बने। तो मैंने इसे नॉर्मल ही इसे बेल लिया है, एक बड़ी रोटी बेल ली, जो नॉर्मल रोटी बनाते हैं ना उसे बड़ी रोटी बेल ली है। अब इसे हम गर्म तवे के ऊपर डाल के सेकेंगे। तो देखिए तवा हल्का गर्म था, इसके ऊपर मैंने कुछ नहीं लगाया था, तवा गर्म होना चाहिए। जब ये एक तरफ से सिक जाए तो इसे हम पलट लेंगे और पलटने के बाद फिर हमें इसे सेक लेना है। कैसे सेकना है तो इस तरीके से पराठा सेकने वाला आता है, इसे हमें दबाते हुए सेक लेना है। और आपको आंच लो टू मीडियम रखना है, तेज़ नहीं रखना है। तेज़ आंच पे हमें बिल्कुल भी इसे नहीं बनाना है। इसे हमें कम आंच पे दबाते हुए कड़क होने तक सेकना है। अभी आपको रोटी जैसा लग रहा होगा बट आपको यहाँ पे दबाते हुए ही सेकना है। और देखिए पलट पलट के इसको अलट पलटते हुए सेक लेना है, दोनों तरफ से दबाते हुए। थोड़े से जब ये कड़क हो जाएंगे उसके बाद इस पर हम थोड़ा सा तेल लगा के वापस से दबाते हुए सेकेंगे। हल्का हल्का लगाना है कि ताकि ये अच्छा से क्रंच आए, इसमें ज़्यादा नहीं लगाना है, पराठे के जैसा आपको नहीं सेकना है। और ये जब थोड़े से कड़क होने लगे ना तभी आप इसमें तेल या घी, बटर, कुछ भी जो भी आपको पसंद हो, बेस्ट होगा कि आप इसमें तेल ही लगाएं। तो ये देखिए कड़क सा हमारा नाश्ता बनके तैयार हो गया। इसी तरीके से हम सारा नाश्ता बना के तैयार कर लेंगे। और ये देखिए मैंने 2 कप आटे से ढेर सारा नाश्ता बना के तैयार कर लिया है। और ये जब ठंडा हो जाए तो किसी भी डब्बे में बंद करके आप रख सकते हैं। जब भी आपको खाना हो, चाय के साथ, बच्चों को टिफ़िन में देना हो या फिर कहीं आप सफ़र पे जा रहे हैं तो लेके जा सकते हैं। देखिए इसका टेक्सचर इस तरीके से हमारा जो नाश्ता इस तरीके से तैयार होना चाहिए, आवाज़ आनी चाहिए एकदम कड़क। तो एक बार ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Bye bye.